अदालत तुम्हारी कलई खुल गई, हम दफा भी न तोरे मंदी हो गई।
क्या बात।
आपने सुना होगा कि गोली से बहुत घातक बोली है।
हम्म।
पहले मैं गोली चलाता था तो मैं मेरे गोली से कोई या आदमी मरते या दुश्मन मरता, लेकिन बोली से कितने भ्रष्टाचारियों के सीने में जाके चुभता जब मैं बोलता हूँ। और मुझे
जाते अंदर तो ये भ्रष्ट प्रशासन और भ्रष्ट वकालत की असलियत सामने नहीं आ पाती कभी।
बिल्कुल काजल की कोटली को साफ करना है तो आपको उसके अंदर घुसना तो पड़ेगा ही पड़ेगा, काला होना ही पड़ेगा।
और काला होना पड़ेगा। और वो अपना सारा राज बता दिए कि असली खेल इसके अंदर है क्या।
चोर को, हाँ, चोर को कभी खजाना नहीं दिखाना चाहिए और पागल फौजी को कभी भ्रष्टाचार का जर नहीं दिखाना चाहिए। सरकार ने दिखा दिया, तहखाना दिखा दिया।
दिखा दिया।
सत्यमेव जयते, चूँकि यहाँ से खगड़िया कोर्ट ने बहुत गलत काम किया, यहाँ के पुलिस ने, यहाँ के एसपी ने, क्योंकि क्या है कि अदालत जो आपका है वो न्याय तो कहीं करता नहीं है, सिर्फ लूट का अड्डा है। बिहार में तेरह करोड़ जनता में बहुत कम परसेंटेज लोग हैं जो इस अदालत से बचे हुए हैं। उसके बाद एक आईजी, ये सब लगे हुए थे इसमें, लेकिन हाईकोर्ट ने एक विश्वास जो था, जो विश्वास मेरा यहाँ टूट गया था, उसे जिंदा कर।
अपने जवानी के दिनों में देश की रक्षा के लिए बंदूक उठाने वाले पूर्व सैनिक जब सेना से रिटायर हो जाते हैं तो समाज की सेवा के लिए उन्होंने माइक थाम लिया और माइक को ही अपना दूसरा हथियार बना लिया। लेकिन वो समाज का सेवा आज इतना भारी पड़ गया कि चार महीना जेल काटना पड़ा और उसके बाद चार महीने की जेल के बाद ये वापस आते हैं। और हम आपको बता दें कि जेल में जाने के बाद भी खुद का केस हो, खुद का बेल हो, हर कुछ की लड़ाई अकेले ही लड़े। ये समाज के लिए लड़ना कितना भारी पड़ जाता है। बिहार के अंदर ये चीज़ किसी से छुपा नहीं है, वो मनीष कश्यप हो या तमाम अलग अलग समाज से भी हो, उनको अपने पॉकेट से अपनी माँ का गहना जेवर और घर की ज़मीनें बेच के समाज की लड़ाई लड़नी पड़ जाती है, लेकिन साथ कोई नहीं देता है। इसी बीच में हमारे ये पूर्व सैनिक भी आज जेल से निकल के आ चुके हैं। लगभग चार महीने का वो जेल का सफ़र, वो समाज की लड़ाई कितना कठिन रहा और क्या कुछ सीख मिला इस लड़ाई से, भ्रष्ट सिस्टम के बारे में और भ्रष्ट व्यवस्था और भ्रष्ट अदालत से क्या कुछ देखने को मिला, सारा कुछ इनसे जानेंगे। संतोष जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत आभार आपका कि आप यहाँ तक आए। एक सुदूर देहात गांव में रहता हूँ मैं, बेगूसराय जिला का सदानंदपुर गांव है ये, और यहीं से मैं संचालित करता हूँ इस लड़ाई को, क्योंकि मुझे लगा कि जो वास्तव में ये पत्रकारिता का अधिकार, समाज सेवा, ये सब गांव से ही हो सकता है। भारत की आत्मा गांव है और आप यहाँ तक आइए, बड़ी बात है।
जवानी के दिनों में एसएलआर और इंसास राइफल थाम के दुश्मनों का गोली सीना पे खाने के लिए तत्पर तैयार रहने वाले संतोष जी जब चार महीना उस जेल में अपराधियों के बीच रह के आए होंगे, सब मनोबल तो टूट गया होगा।
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए क्या है कि आपने सुना होगा कि गोली से बहुत घातक बोली है।
नहीं। हम्म।
पहले मैं गोली चलाता था तो मैं मेरे गोली से कोई या आदमी मरते या दुश्मन मरता, लेकिन बोली से कितने भ्रष्टाचारियों के सीने में जाके चुभता जब मैं बोलता हूँ और मुझे पता चलता है जब लोग इसकी शाबाशी देते हैं।
और इनकी बेबाक अंदाज जो है ना बोलने की, ये काफी अधिकारी को खल भी जाता होगा।
नहीं नहीं, कोई बेबाक कोई बात नहीं। देखिए दो टुक फौजी लोग दो टुक बोलते ही हैं।
हम्म।
आपने गाना सुना होगा, भर जाता है वो घाव जो बनी हो गोली से, पर वो घाव नहीं बनता है जो मैं बोली से।
हम्म। तो बनता है बोली से।
तो मेरा बोली आज जो है वो इन भ्रष्टाचारियों को इस इस आधार पर ले गया कि मुझे जेल में बंद कर दे और मुझे इस भ्रष्ट अदालत, भ्रष्ट पुलिस पुलिस को, मेरे बिहार को समझने का मुझे मौका दिया। इसलिए मैं तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन लोगों ने इसका परपंच रचा और ऐसा किया, वो मेरे लिए माध्यम है। मैं इस बिहार को समझा और भ्रष्ट प्रशासन को समझा और भ्रष्ट अदालत को समझा और लड़ाई जारी रहेगी और जो
अगर नहीं जाते अंदर तो ये भ्रष्ट प्रशासन और भ्रष्ट वकालत की असलियत सामने नहीं आ पाती कभी,
बिल्कुल काजल की कोठली को साफ करना है तो आपको उसके अंदर घुसना तो पड़ेगा ही पड़ेगा, काला होना ही पड़ेगा।
और काला होना पड़ेगा।
इसलिए मुझे उस काले काजल की कोठली में ले जाया गया, लेकिन उन्होंने अपना तहखाना दिखा दिया मुझे। ये बहुत गलत काम किया।
और वो अपना सारा राज बता दिए कि असली खेल इसके अंदर है क्या,
चोर को, हाँ, चोर को कभी खजाना नहीं दिखाना चाहिए और पागल फौजी को कभी भ्रष्टाचार का जर नहीं दिखाना चाहिए। सरकार ने दिखा दिया, तहखाना दिखा दिया।
दिखा दिया, और वो चीज सबके सामने आज बाहर आके उजागर कर दिए।
अरे बहुत दूर तक बहुत कई किताबें लिखूंगा मैं, कई ढंग से प्रस्तावित करूंगा मैं। आ, ऐसा थोड़े है कि मैं न्यूज़ सदन तक चलाता हूँ, मेरे सदन तक का नाम है और सदन मेरे लिए बहुत दूर थोड़े जाना। हाँ, छाती में इतना दम है, जिगर रखते हैं हम। हम लोग मुजफ्फर मुशर्रफ को खींच कर उठाने का जिगर रखते थे ज़माने में, तो आज कोई मतलब
ये चार महीना का सफर कहीं ना कहीं पूरा पोल पट्टी निकाल के रख दिया होगा।
नहीं। एक बहुत बहुत मतलब जो है हमारे लिए अनुभव का ये पल रहा। सत्यमेव जयते, चूँकि यहाँ से खगड़िया कोर्ट ने बहुत गलत काम किया, यहाँ के पुलिस ने, यहाँ के एसपी ने, सबने इसमें अपना सब हाथ धोया। दो डीएसपी, बलिया डीएसपी, वो डीएसपी दोनों प्रत्यक्ष रूप से, उसके बाद एक आईजी, ये सब लगे हुए थे इसमें। लेकिन हाईकोर्ट ने एक विश्वास जो था, जो विश्वास मेरा यहाँ टूट गया था, उसे जिंदा कर दिया। उनका ऑर्डर जब मैं पढ़ा तो मुझे लगा कि वास्तव में नहीं, कहीं ना कहीं है, सत्यमेव जयते भी है। बस बिहार के निचली अदालत में जो भ्रष्टाचार का जड़ है ना, जिनको यहाँ के न्यायाधीशों को, यहाँ के वकीलों को और टोटली ये रखा, अरे मैं तो शहंशाह हूँ, मेरे खिलाफ कोई ना बोले, मतलब हम अपना गुहार अपने आधार से लगने लगे, अरे मेरे खिलाफ आपने कैसे बोल दिया, ये कैसे बोल सकते आप अपने अधिकार की, हाँ बस ये जो है ये इसका फल कर गया।
मतलब आप अपना केस जब खुद से लड़ने लगे तो खल गया उनको, खल गया।
तो ये क्योंकि क्या है कि अदालत जो आपका है वो न्याय तो कहीं करता नहीं है, सिर्फ लूट का अड्डा है। बिहार में तेरह करोड़ जनता में बहुत कम परसेंटेज लोग हैं जो इस अदालत से बचे हुए हैं। इस अदालत से बचे हुए कोई घर नहीं ऐसा होगा जो इस अदालत से बचा हुआ है।
मतलब मोटा बिजनेस का अड्डा इसको बना दिया गया है।
मोटा बिजनेस का अड्डा है और उसके माध्यम से चंद लोग जो है मलाई मार रहे हैं, चंद लोग मलाई मार रहे हैं और करोड़ों लोग न्याय के लिए एरिया रगड़ रगड़ के मर रहे हैं। इनका खून चूसते हैं, वो खून चूस रहे काले।
मतलब कह लिया जाए कि न्याय के लिए काला पट्टी और कोट लगा के जो चलते हैं अंदर में,
बहुत बड़े भ्रष्टाचारी हैं वो, उनके अंदर देश की भावना तो कहीं से है ही नहीं और ये पूरे के पूरा सिस्टम उनका पानी भरता है। मतलब उनको अधिकार ही नहीं था समाज में आने का। जो वकील हैं उनको ना नेतागिरी समाज सेवा का अधिकार होना चाहिए, ना समाज में आने का अधिकार होना चाहिए। आप यदि बोलेंगे तो आपको भ्रष्टाचारी के भ्रष्टाचारी के सीने में दिल होता ही नहीं है।
चार महीने के सफर को होता ही नहीं है।
आप सबसे बड़ी बात कहते हैं कि छोटे से कोटेशन में समझिए कि मैं जेल से आया हूँ तो जेल की बात को समझिए। जेल में ये सत्य है कि सब लोग इंसान ही नहीं जाते, लेकिन उनका मानना है कि जेल में जो लोग भी आते हैं सब अपराधी ही होते हैं। ऐसे तो जेल में मुझे, मुझ पर भी कटाक्ष होता था, ऐसे जेल में आ गए, जेल तो हाँ जेल आए गए तो आप हम में आप में अंतर क्या है, ये वो लोग मुझे कहते थे।
जो बड़े बड़े अपराधी थे।
हाँ, बड़े बड़े अपराधी, चोर उचक्के, वो कहते थे अरे अरे आप अब कौन सा भूमिहार रहे, कौन सा फौजी रहे, जेल आ गए ना, सब एक बराबर इन लोगों ने किया।
सब एक बराबर।
लेकिन आपको समझने के लिए कि जब मैं अपने विचार से सोचूंगा तो मैं देखूंगा अरे उस जेल में एक भी जेल में कोई मनोचिकित्सक है, लेकिन अपराध एक मनोवृत्ति है, मनोविकृति है, ये ये भी पागलपन है, ये पागलपन है तो मनोचिकित्सक क्यों नहीं? ये बिहार सरकार ने नहीं सोचा होगा, हो सकता है देश के किसी नेता ने नहीं सोचा, लेकिन दो टूक सत्य है ना। यदि अपराध पागलपन है तो वहाँ मनोचिकित्सक होना चाहिए, लेकिन नहीं है। लेकिन हम सोच रहे हैं इस चीज़ को लेकर के, तो बिहार के जेल को जब मौका मिलेगा तो मैं चाहूँगा कि वो कम से कम पाक साफ होना चाहिए। वहाँ भी हमारा माइक वाला एक बार घुस के जिस दिन एक पत्रकार को उसने घुसना दे दिया ना, उस दिन समझिए कि बिहार सरकार स्वच्छ हो गया।
होना चाहिए।
एक पत्रकार को यदि आप आमंत्रित करके आओ भाई माँ जेल में एक बार घूम जाओ, जिसको मर्जी जाओ भाई, आप जेल भेजने के लिए स्वतंत्र, आप किसी छुपा क्यों रहे हैं, क्यों छुपा रहे हैं?
जब सही है तो आप छुपा क्यों रहे हैं इस चीज़ को? अच्छा एक कौन सा गीत था संतोष जी की फौजी कैदी बन गया, एक बार गुनगुना दीजिए कि लोग सुन के वो चीज़ को महसूस कर ले।
देखिए, आपने अपराधी कहा तो मैं निवेदन पूर्वक कह देता हूँ कि एक दर्द है उस व्यथा का, जो लोग निर्दोष हैं फिर भी जेल चले जाते हैं, लेकिन हाथ जोड़ करके उसको हुजूर को माए बाप कहते हैं, अदालत को माए बाप कहते हैं, और फिर भी बेल नहीं मिलता है। बेल मौलिक अधिकार है। जिस तरह से अपराध कोई भी आदमी किसी को कुछ भी कह के आरोपी करके जेल भेजने के लिए स्वतंत्र है, उसी तरह बेल भी मौलिक अधिकार होना चाहिए हर आदमी का, जिसको न्यायालय को संज्ञान के अनुसार सही सोचकर तुरंत बेल देना चाहिए। जिसी के लिए मुझे लिखना पड़ा, हम दफा भी न तोरे बंदी हो गए, हम दफा भी न तोरे बंदी हो गए, ए अदालत तुम्हारी कलई खुल गई, ए अदालत तुम्हारी कलई खुल गई, हम दफा भी न तोरे बंदी हो गए, तेरी शोहरत धरी की धरी रह गई, तेरी शोहरत धरी की धरी रह गई, बेगुनाही की कोई कीमत नहीं, बेगुनाही की कोई कीमत नहीं, जो वफा ना करे वही नेता बने, जो वफा ना करे वही नेता बने, है सियासत का कैसा नजारा सनम, है सियासत का कैसा नजारा सनम, थाना कचहरी भी उसका पानी भरे, थाना कचहरी भी उसका पानी भरे, हम दफा भी न तोड़े मंदी हो गए, हम दफा भी न तोड़े मंदी हो गए, हम सिपाही हैं भैया यूँ ही अर गए, हम सिपाही हैं भैया यूँ ही अर गए। उस न्यायालय का पतलून गीला किया, उस न्यायालय का पतलून गीला किया। रात बीती और शर्तें शुरू हो गई, रात बीती और शर्तें शुरू हो गई। ए अदालत तू जाकर कहाँ सो आई, ए न्यायालय तू जाकर कहाँ सो आई। एक सिपाही को फंदा न लटका सकी, एक सिपाही को फंदा न लटका सकी। तेरी शोहरत धरी की धरी रह गई, तेरी शोहरत धरी की धरी रह गई। हम दफा भी न तोरे बंदी हो गए।
तो जी ये लड़ाई रुकेगी कि जारी रहेगी?
ए अदालत तो ये अदालत अब लड़ाई जंग जंग कभी भी एक फौजी को जवान कहा जाता है और आखिरी वक्त तक वो जवान रहता है।
ये लड़ाई रुक जाएगी कि जारी रहेगी?
तो मैं जब लड़ाई छोड़ दूंगा तो समझिएगा कि मैं इस देश का नमक हराम हो गया। जो भारत सरकार मुझे आखिरी सांस तक पेंशन देगा तो उसकी नमक हलाली तो मैं करता रहूँगा।
वो लड़ाई सरहद पे हो या समाज में हो, लड़ाई जारी रहेगी।
समाज में हाँ, लड़ाई तो लड़ाई है। देखिए, समाज के लिए हो या सरहद के लिए हो, मुझे बहुत अफसोस है कि हम लोग इतना लंबा समय दिए। मुझे, मेरे लिए प्रावधान था कि मैं पंद्रह साल के बाद आ जाता। मुझे समाज की ये दशा और दुर्दशा पता होता तो मैं पंद्रह साल में आ जाता, तब मेरे अंदर जवानी और जोश भी होता कि मैं इतना समय पहले आ जाता तो। तो मैं वही कहीं आप समझ लीजिए कि दस वगैरह में आ गया होता और ये सोशल मीडिया तब आया था। अब अब मुझे अफसोस होता है कि मैंने थोड़ा वक्त ज़्यादा ज़ाया कर दिया, क्योंकि हमारे देश में वीरों की कमी नहीं है। एक लाल हुए बलिदान के दाल तेरे रखवाले हैं, ये देश मेरा तो जीता रहे तूने शेर के बच्चे पाले हैं। तो मुझे लग रहा है कि मैं थोड़ा लेट हो गया आने में।
लेकिन अब जो वक्त बचा है वो समाज के लिए समर्पित है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सब कुछ उनका है, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा। मैं इसी समाज का हिस्सा हूँ और उनके लिए समर्पित हो जाता है तो हमें कोई ऐतराज़ नहीं है। इनकलाब जिंदाबाद।
बाकी पूर्व सैनिक संतोष जी के बारे में आप तमाम लोगों का क्या सोचना है, एक बार कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। जय हिंद।